Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? So guys, I am here for the very first session. पहला पहला सेशन लेकर के, मतलब पहली क्लास हो चुकी है, इंट्रोडक्शन हो चुका है, हमारे चैप्टर्स कौन से आने वाले हैं वो हो चुका है। हमने इससे पहले एक ओरिएंटेशन क्लास ले ली थी, यानी कि मैंने वहां पर आपका स्वागत कर लिया था कि अभी तुम हो चुके हो class 12th में आ चुके हो, बड़े हो चुके हो और अब बोर्ड्स जो है ये आखिरी बोर्ड्स है तुम्हारे, और इन आखिरी बोर्ड्स में तुम्हें जी जान लगा देनी है, पहले ही दिन से पढ़ाई करनी है, सो that कोई भी ऐसा टॉपिक जो लास्ट में तुम्हें परेशान करता है वो परेशान नहीं करेगा। सो, एक बारी सभी जने क्विकली एवरीवन एक बार अपना नाम बताएंगे, अपना इंट्रोडक्शन देंगे, और जो नए ज्वाइन किए हैं आज उनको मैं अपना भी इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। So my name is Pooja Sharma और मैं आपकी इंग्लिश एडुकेटर हूँ। सभी जने शेयर करेंगे इस सेशन को, लाइक करेंगे एंड फिर हम आगे बढ़ेंगे। आज का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको सबसे ज्यादा कंफ्यूजन में फंसाता है, क्वेश्चन आते हुए भी हम गलत करके आ जाते हैं, क्यों होता है? कुछ कुछ ऐसे इसमें क्या है, अपवाद है। अपवाद का मतलब क्या होता है कि सारे रूल्स को फॉलो करते हैं लेकिन ये जो है वो उस रूल को फॉलो नहीं करते हैं। तो यहाँ पे देखो L1 दिख रहा होगा आपको, तो ये L1 क्या दिखा रहा है, that means बहुत सारे पार्ट्स में आपको पढ़ाया जाएगा और डिटेल में पढ़ाया जाएगा। तो आपको कहीं ये सोचने की जरूरत नहीं है कि मैम है ना यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं तो डिटेल में नहीं पढ़ाएंगे या नहीं। आप एक एक मेरा वीडियो चेक कर लेना। L1 है तो मैं आपको प्रॉपरली L1 में पढ़ाऊंगी कि इसका बेसिक क्या है, कौन से जनरल रूल्स है, फिर L2 की तरफ आगे बढ़ेंगे और इसी तरीके से हम सारा कोर्स कंप्लीट करेंगे। सो, मैं ले लेती हूँ यहाँ पे आपका नाम, आ, ओके, रानी आंचल, हिमांशु, वेदांशी, लोकेंद्र सर की आर्मी, क्या बात है, वाह, लोकेंद्र सर की army is here, very good, all in well, Tannu, Radha, Rashtravardhan, क्या बात है, नदराम, अरहिरवार, सॉरी अगर मैं कुछ नाम गलत बोल दूं तो, ओके चलो, ओके चलो सभी जने आ चुके हैं। एक बारी शेयर कर देना है आपको सेशन को, लाइक करना है क्योंकि मैं देख सकती हूँ लाइक कम है, शेयर भी नहीं किया है, तो आप लाइक और शेयर कर दो सभी जने। Good evening, good evening, good evening. अच्छा, आज हमारा L1 का क्लास है, है ना, तो आपको क्या करना है, कुछ चीजों का ध्यान रखना है। देखो आपको डिटेल में फ्री में पढ़ाया जा रहा है, you know that very well. अब आपको नोटबुक मेंटेन करनी पड़ेगी। जो जो मैं यहाँ चीजें पढ़ाऊंगी डेफिनेटली आपको वो मिलने वाली है, कहाँ पर आपको मिलेगी, Telegram चैनल पे ये पूरी पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। ओके, लेकिन शेयर करने के बाद में आपका काम शुरू होता है। मैंने पढ़ा दिया, मैंने पीडीएफ शेयर कर दी, आपका काम उसके बाद में शुरू होता है और वो काम है कि आप अपने notes मेंटेन करेंगे। मैं पर्सनली आपसे कभी भी पूछ सकती हूँ कि बेटा आपने नोटबुक बनाई है ना, तो मुझसे शेयर करो, तो कभी भी मैं तुमसे टॉपिक, तो आपको अच्छे अच्छे से उसे मेंटेन करके लिखना है, उसे प्यार प्यार से लिखोगे, लिखते हैं तो याद रहेगा तुम्हें, लिखोगे तो तुम्हें यहाँ पर दिमाग में वो सारे जो क्वेश्चंस आने वाले हैं वो छप जाएंगे कि अच्छा ये क्वेश्चन का ऐसे हल करना है हमें। ओके चलो, गुड इवनिंग एवरीवन, सभी जने आ चुके हैं। होपफुली हम लोग यहाँ पर आ, एक नंबर जैसे कि बोलते हैं सेंचुरी, सेंचुरी क्रॉस कर जाते हैं, फिर हम फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो एक बार सभी जने फिर से लाइक कर देना, शेयर कर देना। हाँ, ले, नोटबुक लेकर बैठा है, very good, very well done, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल से। तो आपको ये ऐसा ही करना है, because बेटा अगर तुम्हारे पास में ये अपॉर्चुनिटी है, ये तुम्हारे पास में अपॉर्चुनिटी मिल रही है ना कि आपको फ्री में यूट्यूब पर पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि हम लोग उन बच्चों के लिए काम कर रहे हैं जिनके पास में ये सारे संसाधन नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है, तो उनको आप ना उन तक पहुंचा दो बस। ये हमारा जो मुहिम है कि उन तक फ्री में पढ़ाई पहुंच जाए, बस ये इतना बहुत है। चलो गुड इवनिंग, गुड इवनिंग हो चुका है। कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लीजिएगा। अभी हो चुके हैं हमारे हंड्रेड क्रॉस, तो वेरी वेल डन, सेंचुरी हो चुकी है। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सिंटेक्स से। Okay, when we talk about syntax, तो सिंटेक्स का मतलब क्या होता है, कोई मुझे बता सकता है क्या सिंटेक्स का मतलब क्या होता है? सिंटेक्स का मतलब कोई मुझे बता सकता है तो फटाफट से सिंटेक्स का मतलब मुझे बता दो, ताकि आपको ना कंफ्यूजन नहीं हो। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है स्टूडेंट्स को कि मैम सिंटेक्स अलग है, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट अलग है। नहीं, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट की बात करें चाहे सिंटेक्स की बात करें, दोनों एक ही होते हैं, दोनों एक ही होते हैं। सो, आपको इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको कहीं पे सिंटेक्स दिखाई दे या फिर कहीं पे आपको सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट दिखाई दे, दोनों प्रॉपरली एक ही चीज हो जाती है। I don't know, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको कोई भी पता नहीं है तो मैं जीरो लेवल से आपको पढ़ाऊंगी, बेसिक से पढ़ाऊंगी। इवन आपको ये भी नहीं पता है कि सब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होता है, तो मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगी आपको। ये मैं आ, बता रही हूं, मैं ये आपको पक्का पक्का प्रॉमिस कर रही हूं कि मैं आपको ना बेसिक से पढ़ाऊंगी कि कैसे कैसे आपके सामने क्वेश्चंस आएंगे, उसके अंदर आपको क्या क्या ध्यान रखना है, everything will be discussed here, हर चीज डिस्कस होगी। और हाँ, बिल्कुल से आपको ये भी ध्यान रखना है कि <clears throat> आपको ये भी ध्यान रखना है डेफिनेटली कि ना आप अपनी जो कॉपी है उसे मेंटेन करके रखेंगे, उसे प्रॉपरली मेंटेन करोगे तभी मजा आएगा, बिना उसके तो मजा नहीं आने वाला है। ठीक है, चलिए, so everybody is ready, I hope that. चलिए let's get started. Very first बता देती हूं मैं, सिंटेक्स को ही हम क्या कहते हैं, syntax is only known as, syntax जो है उसे ही हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कर्ड कहा जाता है। जो ये सिंटेक्स वर्ड है बहुत ही बड़े हो गया है, यहाँ पे इतना भी बड़ा नहीं होना था।
तो ये देखो सिंटेक्स जो है उसे हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कहते हैं, ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट। देखो आप ना सिर्फ जो मैं बातें बता रही हूं आराम आराम से पढ़ाऊंगी मैं, और उसको सुनना है, है ना। अभी notes बनाने के चक्कर में ना तो आप क्लास के अंदर समझ पाओगे, ना ही फिर आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे। तो आप ना अभी notes मत बनाना, मतलब अगर आप शुरुआत में समझते वक्त ही notes बना रहे हो तो वो मत करना। आपको notes कब बनाने हैं, प्रॉपर तरीके से जब बनाओगे, जब मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूं। अभी वो चीजें आप लिख सकते हो शायद जो कि आपको ऐसा लगे कि मुझे नहीं पता है, तो शॉर्ट में अपनी नोटबुक में लिख लेना। देखो सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कहते हैं, कहीं कहीं पे आप देखते हो कि इस अग्रीमेंट की जगह आपको दिखा लिखा होता है कॉन्कर्ड। क्या लिखा होता है, कॉन्कर्ड लिखा होता है। अब देखो इन दोनों वर्ड्स में ना क्या डिफरेंस है, कोई डिफरेंस नहीं है। इन दोनों ही शब्दों को हम क्या कहते हैं, संधि होना। किस किस के बीच में संधि हो रही है, आराम से समझो। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मतलब क्या होता है, कर्ता। कर्ता मतलब क्या होगा, डूअर। मैं इंग्लिश हिंदी दोनों में पढ़ाऊंगी बिकॉज मुझे पता है कि हमारी जो मातृभाषा है वो हिंदी है, लेकिन हमें पढ़ना इंग्लिश है। सो, आपको ये कहीं पे सोचने की जरूरत नहीं है या परेशान होने की जरूरत नहीं है कि मैम हम तो हिंदी में नहीं पढ़ाती हैं, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं प्रॉपर notes आपको हिंदी में ही दूंगी, है ना, डोंट वरी। लेकिन प्रॉमिस मैं ये चाहती हूँ कि ना आप मेरे साथ, मैं आपके लिए इतना सब कुछ कर दूँ, मैं आपको प्रॉपर हिंदी में भी समझा दूं, सब कुछ कंसेप्ट क्लियर कर दूं, लेकिन प्रॉमिस ये चाहिए कि आप ना इंग्लिश की तरफ थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ठीक है। मैं तुम्हारे लिए अगर हिंदी में समझाऊंगी, हिंदी में एक एक चीजें बता दूंगी, तो तुम थोड़ा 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 करके इंग्लिश से दोस्ती करोगे। Okay, that I promise I want in the comment section. Everyone give me promise quickly. हाँ, मैं प्रॉमिस मांग रही हूँ, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट मतलब क्या होता है, कर्ता। कर्ता मतलब होता है डूअर। फिर होता है वर्ब। वर्ब मतलब क्या होता है, वर्ब मतलब होती है क्रिया। वर्ब मतलब क्रिया। अब देखो जब हम सिंटेक्स की बात करते हैं, उसी को मैंने क्या कहा है, उसी को कहा जाता है सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट। सिंटेक्स मतलब ही है सब्जेक्ट का वर्ब के साथ में अग्रीमेंट होना, यानी कर्ता का क्रिया के साथ में संधि होना। हमेशा याद रखना कि जो कर्ता है उसके अकॉर्डिंग क्रिया होती है, कभी भी क्रिया के अकॉर्डिंग कर्ता नहीं चेंज होता है। ऑलवेज रिमेंबर, इंग्लिश में भी बोलूंगी मैं, ऑलवेज रिमेंबर दैट कि हमेशा that always what we do is कि हम ना we change verb according to the subject. हम वर्ब यानी क्रिया को बदलते हैं, हमेशा बदलता कौन है, क्रिया बदलती है। किसके कारण बदलती है क्रिया, सब्जेक्ट को ध्यान में रखते हुए बदलते हैं। कभी भी आपको सब्जेक्ट यानी कि कर्ता को चेंज नहीं करना है। अगर कोई सेंटेंस आपके सामने आता है तो उसके अंदर आपको चेंज करना हो दिया है तो आप इसे ही चेंज करोगे, यानी वर्ब को चेंज करोगे, कभी भी you won't change the subject. Okay, अभी मुझे बता दीजिए कि सब्जेक्ट पता है क्या होता है और वर्ब पता है क्या होता है। त्रिपाठी जी ने प्रॉमिस किया है, यहाँ पे तनु ने प्रॉमिस कर दिया है, दया ने प्रॉमिस किया है, क्या बात है, वेरी वेल डन मैम। हमें इंग्लिश आती है बट इतनी नहीं, so thank you, I promise you ma'am. A S G Jugnu, आपने ना बहुत अच्छे से इंग्लिश बोलने सीख जानी है अगर रेगुलरिटी रखोगे। I promise you that, मैं तुम्हें प्रॉमिस करती हूँ, बिकॉज मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ाऊंगी और ये जो अप्रोच है ना वही मुझे तुम्हारे लिए लानी है, so that you can speak English. कुछ कुछ वर्ड्स ना जो भी मेरी मैं क्लासेस लेती हूँ उन क्लासेस में मैं बताऊंगी आपको और आपको उनका यूजेज अपनी लाइफ में करना, दैट्स इट। अपने तरफ से आप जब तक करते रहोगे तब तक आपका काम बनता रहेगा। ओके, यस, सो अब बता देती हूँ what is subject and what is verb. Okay, क्या होता है सब्जेक्ट और क्या होता है वर्ब। जब हम सब्जेक्ट की बात करते हैं ना तो सब्जेक्ट में आपको ध्यान रखना है कुछ कुछ पार्ट, ठीक है। सब्जेक्ट जो है उसको कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन की तरह के डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि हम प्रोनाउंस में यूज करते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट क्या क्या हो सकता है आपके पास में, सब्जेक्ट हो सकता है आई, वी, यू। अच्छा, सब्जेक्ट को मैं ऐसे बता देती हूँ, सब्जेक्ट क्या हो सकता है, सिंगुलर हो सकता है आपके पास में सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट कैसा हो सकता है, प्लूरल हो सकता है। सिंगुलर मतलब एक वचन एंड प्लूरल मतलब क्या होता है, बहुवचन। So this is subject. Okay, ये सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट मतलब क्या होता है, कर्ता। कोई भी सेंटेंस है उसमें काम करने वाला। अब जैसे यहां पर कर्ता कौन है, मैं पढ़ा रही हूं तो मैं कर्ता हो गई, ठीक है। आप पढ़ रहे हैं तो मैं पढ़ रहा हूं, यानी कि तुम पढ़ रहे हो तो तुम वहां पर क्या हो गए, कर्ता हो गए, यानी सब्जेक्ट हो गए तुम उस सेंटेंस के। अब सब्जेक्ट सिंगुलर भी होता है यानी एक वचन भी होता है, सब्जेक्ट प्लूरल भी होता है यानी बहुवचन भी होता है। So always keep in mind कि सिंगुलर मतलब क्या हुआ, एक वचन हो गया, और प्लूरल मतलब क्या हो गया, बहुवचन हो गया। प्लूरल मतलब क्या हो गया, बहुवचन। अब यहां से ही तुम्हें चीजें ध्यान रखनी है कि सिंगुलर में कौन कौन से सब्जेक्ट्स आते हैं। तो जब हम सिंगुलर की बात करेंगे ना तो सिंगुलर मतलब एक वचन, तो कौन कौन आ सकता है इसके अंदर, ही आएगा, शी आएगा, इट आएगा, किसी का नेम आ सकता है। तो ही, शी, इट और नेम आता है। प्लूरल के अंदर बात करते हैं तो प्लूरल में आता है आई आता है, वी आता है, यू आता है एंड दे आता है। कोई रह गया है मुझे तो कमेंट सेक्शन में बता दो, कुछ रह गया हो तो मुझे बता दो फटाफट से कि मैम ये रह गया है, है ना, तो उससे मैं तुम्हें बताऊंगी कि वो रहा नहीं है या रहा गया नहीं है। जल्दी से बताएंगे आप। Okay, very well done, oh very well done, very good, very good, चलो बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अभी देखो ये हो गया तुम्हारा ये पार्ट। ओके, अब यहाँ पे एक और कंसेप्ट समझा रही हूँ, जिसे कंसेप्ट को समझना। जब आपका सब्जेक्ट होता है ना, सब्जेक्ट को आप सिंगुलर से प्लूरल का ऐसे चेंज करते हो। सब्जेक्ट है तुम्हारा जैसे कि बॉय, बॉय क्या हुआ तुम्हारे पास में, सिंगुलर हो गया। बॉय क्या हुआ तुम्हारे पास में, सिंगुलर हो गया। और यही को आप प्लूरल बनाना है, आपको इसे क्या बनाना है, प्लूरल में बनाना है। तो हम प्लूरल बनाने के लिए उसमें क्या करते हैं, एस या ई एस को ज्वाइन कर देते हैं। तो हम क्या कर देंगे, हम कर देते हैं बॉय के साथ में या तो एस या ई एस को ज्वाइन करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, बॉयज कर देंगे।
ठीक है, लेकिन कब? जब ये सब्जेक्ट जो है हमारा नाउन है। कब करा जाता है? जब सब्जेक्ट नाउन है। ये बहुत बारीकियों वाली चीजें हैं। हो सकता है कि ये जो वेरी फर्स्ट क्लास है इसको तुम सोच रहे हो मैम ये तो आता है हमको और ये जो चीजें हैं ना हमने बेसिक में पढ़ी हुई हैं, लेकिन यहाँ पर ये जो बेसिक की चीजें हैं ना वहां से मैं तुम्हें रूल बताऊंगी, वहां से मैं तुम्हें रूल बताऊंगी कि किस तरीके से रूल्स आते हैं। सो नाउन होता है, एक सब्जेक्ट में क्या होगा, संज्ञा होगी, संज्ञा यानी नाउन होता है, है ना। तो नाउन जो है जिसे हम क्या कहते हैं, संज्ञा, और उस संज्ञा को हम सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। तो बॉय को एस लगाया तो बॉयज बनेगा। यहां तक I hope सबका क्लियर हो गया, no question at all. Now moving ahead, आगे बढ़ते हैं। आगे हम चलते हैं किसकी तरफ, वर्ब्स की तरफ। वर्ब्स ना दो तरीके की होती है। वर्ब्स कैसी होती है? दो तरीके की होती है। एक होती है हेल्पिंग वर्ब होती है आपकी, जिसे हम सहायक क्रिया कहते हैं। हेल्पिंग वर्ब को क्या कहते हैं हम? सहायक क्रिया कहते हैं। एंड एक होती है हमारे पास में मेन वर्ब, जिसे हम मुख्य क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसे हम मुख्य क्रिया कहते हैं, ठीक है, मुख्य क्रिया कहा जाता है। अब हेल्पिंग वर्ब में कौन सी आ गई आपके पास में? हेल्पिंग वर्ब में आ गई आपके पास में, जैसे कि आ जाता है ये is R M, colour change कर लेते हैं, प्यारा प्यारा सा लिखेंगे, सुंदर सुंदर सा, क्योंकि बच्चे भी अच्छे अच्छा स्मार्ट स्मार्ट तरीके से लिखेंगे। Is R M हुआ, वॉज वर हुआ, ये सब तुम्हारी हेल्पिंग वर्ब में आ जाता है, ठीक है। आ, इसी के अंदर हमारे मॉडल्स भी आ जाते हैं। मैंने इतना सा लिख के इसको ईटीसी लिख देना है। अब आती है मेन वर्ब। मेन वर्ब मतलब मुख्य क्रिया में क्या हुआ, जैसे प्ले हुआ तुम्हारा, है ना, <clears throat> जैसे राइट हुआ तुम्हारा, जैसे रन हुआ तुम्हारा, ओके, ये सारे क्या होगा, ईटीसी कर देती हूँ। ये सारी आपकी मुख्य क्रिया है। डेफिनेटली आप लोगों को ऑल इन वन कह रहा है मैम पीडीएफ कब तक आएगा? बेटा मैं पहले पीडीएफ भेज देती हूँ, तुम क्लास मत अटेंड करो, है ना, तुम क्लास मत अटेंड करो, क्यों? तुमको तो पीडीएफ चाहिए बेटा। पीडीएफ तुम्हें ना ऑनलाइन बहुत सारे जगह मिल जाएगी, समझ क्रिएट जो है यहाँ पर वो नहीं होगा, समझना जरूरी है, वरना तुम्हारे पास में तुम्हारे स्कूल में फर्स्ट क्लास से, वेरी फर्स्ट क्लास जो हम लोग स्कूल जाते हैं तब से तुम्हें ग्रामर पढ़ाया जाता है, ठीक है ना। बट समझ में आना ज़्यादा ज़रूरी है, वरना तो आप किसी भी छोटे भाई की बुक ले लो ग्रामर की उठा करके, उसमें भी वही सारा लिखा है जो यहाँ लिखा है। मैं कुछ नया नहीं पढ़ा रही हूँ या कोई भी यूट्यूब पे कुछ नया नहीं बता रहा है। मैं क्या जो कह रही हूँ कि ये पीडीएफ कब मिलेगा, पीडीएफ कब मिलेगा, इस चक्कर में पता है तुम अपना टाइम वेस्ट कर देते हो और अपनी क्लास में कंसंट्रेशन जो लेवल चाहिए, जो समझना है, वो सब कुछ खराब कर देते हो। पीडीएफ से क्या करोगे? अगर तुमने मेरी यहाँ पर, मैं श्योरिटी से कह सकती हूँ कि ये मेरी क्लास जो बेसिक क्लास है उसे अच्छे से समझ लिया ना, तुम्हें पीडीएफ जरूरत नहीं है, तुम यहाँ क्लास खत्म हुई और अपने notes अपने आप बना सकते हो, अगर समझ लिया तो। नहीं तो पीडीएफ और पीडीएफ मिल जाएगा तो मैम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे दो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएगा तो बोल दोगे कि मैम एग्जाम में क्या आएगा, पेपर लीक करवा दो। वो एक तरीके से तुम चलाते ही रहते हो, खुद कुछ नहीं करते हो। सॉरी, आप बहुत सारे जने नए होंगे यहाँ पे, मैं बता देती हूँ, मैं थोड़ी सी कड़वा बोलती हूँ क्योंकि जो सच होता है वो हमेशा कड़वा होता है। बच्चे हमेशा पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो, क्लास चल रहा है, पीडीएफ कैसे दे दूं मैं, कैसे दे दूं मैं पीडीएफ तुम्हें? और पीडीएफ ही लेना है तो क्लास मत देखो, कोई मेरे को कोई दिक्कत ही नहीं है। तुम्हें सिर्फ पीडीएफ की जरूरत है तो तुम पीडीएफ ले लेना। Telegram चैनल है हमारा, उस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, वहां से पीडीएफ ले लो। पीडीएफ हेल्प नहीं करेगी जितनी कि तुम्हारी समझ तुम्हारे को हेल्प करेगी। सो प्लीज आप पढ़ें, आप समझें और उसके बाद में आप अपना notes बनाएं। ओके, आ जाओ। अभी देखो ये हो गया। हाँ, कुछ बच्चों ने यहाँ पे ईट भी बताया था, ईट मैंने देखा था यहाँ पे कि किसी ने ईट भी बताया है, वेरी गुड। ओके, अब देखो इस वर्ब का जो एक बेसिक रूल है उसे ध्यान से समझना। वर्ब जो होती है ना, वर्ब, मुझे एक सेंटेंस बताओ, ये एक सही है, ही रन्स फास्ट, या ये सही है, ही रन फास्ट, कौन सा सही है जल्दी से बताना मुझे, पहले बताएंगे आप लोग मुझे कौन सा सही है, ही रन्स फास्ट सही है या ये ही रन फास्ट सही है? क्विक बताएंगे आप। मैम आप ठीक कह रहे हैं, भाई हम कहते तो ठीक ही हैं। Diksha ma'am thank you for teaching us basics. Basics are most important. मेरे को तो यही लगता है कि एक बच्चा अगर बेसिक पढ़ लेगा ना तो इसी से कनेक्टेड होते हुए सारी ग्रामर है, इन बेसिक से ही कनेक्टेड होते हुए, मतलब ये जो बेसिक है ना वो बोलते हैं ना दो का पहाड़ा आ जाता है तो आप कोई भी आगे जो है वो आ, मतलब मैथ्स का कैलकुलेशन कर सकते हो क्योंकि आपको टू का आता है। तो बस वही है, अगर ये बेसिक सारे कर लिए ना तो इसी पे बेस्ड सारे रूल्स मिलेंगे तुम्हें, सारे रूल्स इन्हीं पे बेसिस पे मिलेंगे। और अगर आपको लाइक करना है तो करो ना यार, जल्दी लाइक करना है तो करो आप फटाफट से, जल्दी से करो, लाइक में कमी मत करो, शेयरिंग में कमी मत करो। मैं तुम्हारे लिए बहुत अच्छे अच्छे से वीडियोस लेके आऊंगी, तुम्हारे बेसिक कंसेप्ट्स और तुम्हारे एग्जाम के अप्रोच के लिए। इस ट्वेल्थ क्लास के बाद में तुम्हें चाहे कोई भी एग्जाम की देख, जैसे ना मैं एक और ट्वेल्थ क्लास के चैनल पे पढ़ाती हूँ, उसमें बच्चा ने बोला मुझे कि मैम है ना जो सीएचएस की प्रिपरेशन करते हैं टेंथ के बाद में भी होता है ना, एसएससी की तैयारी करते हैं तो एसएससी में आता है, टेंथ के बाद वाला भी होता है, ट्वेल्थ के बाद वाला भी होता है, ग्रेजुएशन के बाद वाला भी होता है, ऐसा कुछ है ना सी एस एसएससी का होता होगा उनका एग्जाम। उन्होंने बोला मैम आपकी क्लासेस ली थी और मेरा एग्जाम में इंग्लिश में बहुत अच्छा स्कोर गया। तो मैं कह रही हूँ आप इसके बाद में इंग्लिश में कहीं भी नहीं भटकोगे, कहीं ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी तुम्हें जाने की। ये रोज़ाना मेरी ग्रामर की क्लास, मेरी वोकैब की क्लास कर लेना, आगे जाके कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम आएगा तुम वहां नहीं अटकोगे, है ना। ही रन फास्ट आ रहा है, बहुत सारे बच्चों ने लिखा ही रन फास्ट। बेटा देखो तुम्हारा लॉजिक जो है कोई दिक्कत नहीं है, मैं फिर क्या कह रही हूँ, तुम्हारा लॉजिक जो है वो तुम्हें कहीं ना कहीं इस लॉजिक से रिलेट कर रहे हो। क्या लॉजिक है यहाँ पे कि बॉय मतलब सिंगुलर होता है, तो तुमने सोच लिया रन मतलब भी सिंगुलर है, एस लगा तो प्लूरल बना तो रन्स मतलब भी प्लूरल हो गया। ये नहीं है, लॉजिक को ध्यान से सुनो।
करेक्ट कौन सा? यही करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? ध्यान से सुनिएगा। जब वर्ब की बात आती है तो वर्ब में ना ये उल्टा प्रोसेस होता है। वर्ब मतलब क्या होता है? वर्ब मतलब होता है क्रिया, ठीक है। और क्रिया में उल्टा प्रोसेस होता है। क्रिया में क्या होगा कि अगर आपके पास में यहाँ प्लूरल की क्रिया है, है ना, प्लूरल में जब आप एस या ई एस को ऐड करोगे तो वो सिंगुलर बनेगा, यानी तब वो क्या बन जाएगा, एक वचन बन जाएगा। एग्जाम्पल यहाँ पे जैसे रन है, है ना, अब जैसे मैंने ईट देखा था, एक बच्चे ने यहाँ पे ईट लिखा था तो मैं वो ईट लिखती हूँ। यहाँ मैंने लिखा प्लूरल का ईट, ठीक है, इसमें मैंने एस ऐड किया तो क्या बनेगा, ईट्स, और ये क्या बन जाएगा, सिंगुलर बन जाएगा। स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज ये आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी क्लास के तुरंत बाद में ही आपको पीडीएफ मिल जाएगी हमारे Telegram चैनल पे। So do join that Telegram channel, आप Telegram चैनल जो है आ, वो ज्वाइन कर लीजिए। ओके, चलो यहां तक क्लियर हो गया है, किसी को कोई क्वेश्चन नहीं है? चलिए आगे बढ़ेंगे। अब मैं आपको पढ़ाती हूँ कि ये क्या है। जब हम सिंटेक्स की बात करते हैं, when we talk about syntax, कोई है क्या? जब हम सिंटेक्स की बात करते हैं ना, तो कोई भी एक सेंटेंस में सब्जेक्ट का नंबर और पर्सन के अनुसार वर्ब का प्रयोग किया जाता है। अब मैम ये नंबर क्या होता है और पर्सन क्या होता है हमें नहीं पता, तो मैंने अभी ही तुम्हें बताया है, अभी ही तुम्हें बताया है कि जो सब्जेक्ट होता है उसके अंदर नंबर होता है। नंबर में क्या आएगा? नंबर में आता है सिंगुलर और प्लूरल। अभी बताया है मैंने आपको ये चीज, बस तुम्हारे को समझना है बार बार। सिंगुलर होता है एंड प्लूरल होता है, ये नंबर में आता है। अब मैम पर्सन क्या होता है? पर्सन क्या होता है कोई बता सकता है? पर्सन क्या होता है जल्दी से बताओ, थोड़ा सा अपनी तरफ से करो, अपनी तरफ से करने की कोशिश करो। पर्सन क्या होता है? First person, second person, third person. याद है बचपन में भी किया था। फर्स्ट पर्सन जो बोलने वाला होता है, सेकंड पर्सन जो सुनने वाला होता है, थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात की जाती है, है ना। ऐसा ही करते हैं ना हम लोग, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन होता है। तो चलिए हम लोग करते हैं यहाँ पे। वेरी गुड, सिंगुलर प्लूरल हो गया है यहाँ पे, वेरी वेल डन आंचल। तो यहाँ पे देखो पर्सन को भी हम कर लेते हैं। फर्स्ट पर्सन होता है, एक फर्स्ट पर्सन है, एक सेकंड पर्सन है आपके पास में, और एक थर्ड पर्सन है। बहुत बेसिक की क्लास है आपके लिए, बहुत जरूरी है ये। ये बेसिक की क्लास कर ली, अपकमिंग सारे सेशन समझ में आ जाएंगे, सारे सेशन समझ में आ जाएंगे। एंड अगर अच्छी क्लास लग रही है तो आपको पता है आपको क्या करना। फर्स्ट पर्सन में क्या आ जाता है आपके पास में, आई और we. सेकंड पर्सन में क्या आता है आपके पास में, you. थर्ड पर्सन में क्या आता है आपके पास में, ही, she, it, दे या नेम। ठीक है, यहां पे कोई क्वेश्चन है तो फटाफट से पूछो। एनी क्वेश्चन यू हैव तो you can ask me, any doubt.
Any doubt? यहां से कोई भी डाउट रहेगा ही नहीं, कोई डाउट नहीं रहेगा, that I can assure you. हाँ, वेरी वेल डन, सबने सही किया है, वेरी गुड। बस इसी तरीके से आ, इसी तरीके से कमेंट सेक्शन में बस आपको बताते रहना है। Very good. I and we first person होता है, कैसे होता है मैं बता दूं भाई, मैं, मैं पढ़ा रही हूं या हम पढ़ रहे हैं तो I am teaching या वी आर रीडिंग, तो आई और we first person हो गया, बोलने वाला जो होता है वो फर्स्ट पर्सन होता है। यू, you second person होता है, तुम क्या कर रहे हो तो तुम सुन रहे हो, यहाँ पे सेकंड पर्सन you हो गया। एंड थर्ड पर्सन क्या हो गया, ही she it, और जो यू वाला पार्ट के अलावा ही she it दे या किसी का नाम, तो यहाँ पे थर्ड पर्सन में आ गया, नो डाउट आ गया। आ जाओ, तो देखो हमने देखा है कि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट का नंबर या फिर सब्जेक्ट का पर्सन के अनुसार वर्ब का प्रयोग किया जाता है, वर्ब भी बता दिया, और उसे ही हम क्या कहते हैं, सिंटेक्स। और सिंटेक्स कहो चाहे उसे क्या कहो, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कहो, both are the same thing. चलो अब ये मैंने समझा दिया, तो रूल नंबर वन की तरफ आगे बढ़ते हैं। रूल नंबर वन क्या है, जो बेसिक रूल है बच्चा, रूल नंबर वन जो है वो बेसिक रूल है। बेसिक रूल क्या कहता है कि अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है, यानी कि जो हमारा कर्ता है वो एक वचन है, तो क्रिया भी एक वचन की होगी, यानी कि सिंगुलर वर्ब होगा। एक बार सुनना तुम। और अगर हमारा कर्ता जो है वो बहुवचन है, यानी कि सब्जेक्ट जो है वो प्लूरल है, तो वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी। ओके, देखो क्या बोला है वही यहाँ पे लिख देती हूं मैं, what I have told you कि अगर हमारा सब्जेक्ट जो है, सब्जेक्ट जो है वो क्या है, सिंगुलर है। If subject is singular तो हमारा वर्ब भी क्या होगा, वो, इसको थोड़ा सा ऐसे लिख देते हैं, सब्जेक्ट जो है वो क्या है हमारा, सिंगुलर है। सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हमारा वर्ब भी कैसा होगा, सिंगुलर होगा। वर्ब भी कैसा होगा, सिंगुलर होगा। अगर हमारा सब्जेक्ट जो है वो प्लूरल है, प्लूरल है तो हमारा वर्ब भी क्या हो जाएगा, प्लूरल हो जाएगा। वर्ब कैसा हो जाएगा, वर्ब भी प्लूरल हो जाएगा। बेसिक है ये रूल करके आप सारा टेंस भी कवर कर लोगे, टेंस भी कवर कर लिया। यहां से जो चीजें लिखी है वो बता देती हूं अब। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल देखो, आई, आई क्या है, सब्जेक्ट जो है वो हमारा सिंगुलर है। यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट क्यों बोला मैंने, आई प्लूरल भी होता है, आई सिंगुलर भी होता है। I is singular as well as plural है, है ना। आई कभी कभी अपने आप को क्या मानता है, सिंगुलर मानता है, कभी कभी अपने आप को प्लूरल मानता है, ठीक है। I have में हम हैव का यूज करते हैं क्योंकि वहां पे वो प्लूरल की तरह यूज हो रहा है। तो आई के अलावा कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको। आई जो है वो हमारा क्या सब्जेक्ट है। एम, एम क्या होता है, एम किसके साथ लगता है, I am इसके साथ में, तो ये सब्जेक्ट के साथ में क्या हो गया, वर्ब हो गया हमारा। I am rich, मैं रिच हूं।
मैं पैसे वाली हूँ, पैसे वाली होती तो मैं यहाँ थोड़ी होती, है ना। ही, ही हमारा कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है। Again he goes to Patna, वो कहाँ जाता है, वो पटना जाता है। अब देखो गोज में क्या हुआ है, गो के साथ में आपने ई एस लगाया और गोज बना, गो के साथ में ई एस लगाया, गोज बना। ये क्या है तुम्हारा, ये तुम्हारा प्लूरल है, ये तुम्हारा प्लूरल है। प्लूरल में ई एस को ऐड किया तो वो क्या बना, सिंगुलर बना। यहां तक सम कंसेप्ट समझ में आया? एक बार थम्स अप दे दो, एक बार लाइक कर दो इफ ये कंसेप्ट समझ में आ गया तुम्हें। रूल क्या है, रूल वापस से रिपीट कर देती हूँ, थोड़ा सा इधर हो जाती हूँ तो आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है ले सकते हैं। सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर होगी, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगी। बेसिक रूल है 99% जो, 99 तो नहीं कहूंगी, ज्यादा हो जाएगा, 90% जो क्वेश्चंस है वो इनसे सॉल्व हो जाएगा। इसीलिए मैंने अभी तक कितना 26 मिनट्स है, तो मान लो मैंने 20 मिनट्स तक तुम्हें यही सारी चीजें करी, क्योंकि अगर अब बच्चा मुझे 20 मिनट्स बाद में बोलता है कि बेटा मैम सब्जेक्ट क्या होता है, मैम सिंगुलर क्या है, मैम प्लूरल क्या है, मैम वर्ब क्या है, तो I don't want, इसीलिए मैंने तुम्हारे 20 मिनट इस पार्ट में ले लिए समझाने में कि सब्जेक्ट क्या होता है, कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, प्लूरल क्या होता है। Okay, Vedanshi saying that ma'am आपने एक बात नहीं बताई, प्लीज uh, बताएं, मुझे याद दिलाएं कि मैंने क्या बात नहीं बताई है आपको, बता दीजिए। ओके योगेंद्र कह रहे हैं सभी जने लाइक करो सेशन को, कर दो यार। गो प्लूरल कैसे है, नवीन कुमार क्वेश्चन है आपका कि गो प्लूरल कैसे है। देखो जब आप वर्ब की बात करते हैं, जब आप वर्ब की बात करते हैं तो वर्ब याद करो कि वर्ब जो क्या होता है वो क्या होता है, गो, है ना, यहां पे क्या होता है गोज, इसी का गो वेंट गॉन ये होता है। तो ये जो है ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और ये वर्ब की जो है वो कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म के साथ में या एस या ई एस वाली है। तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे ही हम सिंगुलर कहते हैं और ये जो है ये क्या होता है, प्लूरल होता है। अब बताओ अब कहाँ दिक्कत आई है आपको? बस एक क्वेश्चन बच्चे का था, उसके अलावा सबको क्लियर हो गया है। ही सिंगुलर होता है संजीव, यस ही सिंगुलर होता है। Okay no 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 no, Sai Bhajan Anant ने क्या कहा है कि ये सिंटेक्स हार्ड है, बिल्कुल हार्ड नहीं है। किस किस को हार्ड लग रहा है बताना तो जरा मुझे, किस किस को हार्ड लग रहा है एक बार बताना मुझे तो। किसी को हार्ड लग रहा है क्या? मैम डेली क्लास होती है, डेली नहीं होगी, इसी तरीके से होगी हमारी, ट्यूसडे को होगी, ट्यूसडे के बाद में थर्सडे को होगी और उसके बाद में आ, कब होगी, सैटरडे को होगी। आज ट्यूसडे ना, ट्यूसडे वेडनेसडे नहीं, थर्सडे, थर्सडे नहीं, फ्राइडे नहीं, सैटरडे, ऐसा ही ऐसा ही होगा।
ठीक है, चलो चलो, इजी है ना, वेरी गुड। ठीक है, तो ये यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो चुका है। रूल नंबर टू की तरफ चलते हैं। उससे पहले, उससे पहले समझो कि अगर कोई नाउन है, ये जो पार्ट मैंने समझा दिया है, है ना, वो पार्ट मैंने जो समझा दिया है उसी के एग्जाम्पल्स हैं। जो पार्ट मैंने समझा दिया है उसी के एग्जाम्पल्स हैं। फटाफट से आप भी मुझे बताएंगे। यहां मैं लिख देती हूं कुछ एग्जाम, इसी पे लिख देती हूं। अगर मैंने कहा आपको कि आपके पास में की है, ठीक है, इसका ये की है तो ये क्या है, मतलब सिंगुलर है या प्लूरल है, ये सब्जेक्ट है या वर्ब है, ये बताएंगे आप मुझे कि की क्या है, क्या ये सिंगुलर है, क्या ये प्लूरल है, क्या ये सब्जेक्ट है, क्या ये वर्ब है। जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन में, जल्दी से बताओ सभी जने, तो मुझे पता चल जाएगा कि how much you know. Okay, verb का ध्यान रखना बेटा, वेरी गुड। वर्ब का ध्यान रखना है गाइज आपको कि वो क्रिया है, मतलब कि वो जो वर्ड दिया है वो क्रिया को बता रहा है या संज्ञा को बता रहा है। ओके, चलो, प्लूरल है, सिंगुलर है, एक ही वे रिएक्शन ने बोला है प्लूरल है, बाकी साई ने, नवीन ने आ, और पूर्णिमा ने, इन सब ने क्या बताया है कि सिंगुलर है, सिंगुलर है। सब्जेक्ट है या वर्ब है? साई तो वर्ब बता रहा है, नवीन ने नाउन बताया है, मम्पी ने सिंगुलर बताया है, एएसजी ने सब्जेक्ट बताया है। क्वेश्चन जो भी आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछिए। देखो सिंगुलर है ये तो है, है ना, ये क्या है, सिंगुलर है, दिस इज सिंगुलर। अब ये क्या है, की है। की मतलब क्या होता है, की मीन्स चाबी, की मतलब क्या होता है, चाबी होता है, ठीक है। चाबी क्या है, किसी भी चीज का नाम है, किसी वस्तु का नाम है, चाबी है। तो उस वस्तु का नाम चाबी है, यानी नाम दिया गया है, और नाम किसे दिया जाता है, संज्ञा को। संज्ञा को इंग्लिश में क्या कहते हैं हम, नाउन कहते हैं। और नाउन जो होता है वो क्या होता है, हमारा सब्जेक्ट होता है। नाउन क्या होता है, हमारा सब्जेक्ट होता है। आया समझ में अभी? आया समझ में? बहुत बेसिक है, I know that basic class में बेसिक चीजें बता रही हूं, लेकिन ये सारी चीजें तुम्हें बहुत हेल्प करेंगी। ओके, चलिए <clears throat> यहां आपको एक और क्वेश्चन दे देती हूं मैं, जैसे आपको दे दिया है मैंने ये, फटाफट से बता दो ये क्या है, फटाफट से बता दो। डांस क्या ये सब्जेक्ट है या फिर ये वर्ब है या सिंगुलर है या प्लूरल है? क्विक बताएंगे सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे, क्विक बताएंगे सारे स्टूडेंट्स। सब्जेक्ट है, okay okay okay, I got you, I got you.
It doesn't matter to you, okay? आप जो इतना स्पैम कर रहे हो, उधर उधर की बातें कर रहे हो, it should not matter to you. आपको पढ़ाई फ्री में मिल रही है और आपको पढ़ना है तो आपको उस पर ध्यान देना चाहिए। वर्ब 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 बताया, प्लूरल वर्ब बताया है, किसने बताया? नवीन ने प्लूरल वर्ब बताया है, माही ने वर्ब बताया है, मम्पी ने, त्रिपाठी ने, दया ने, आंचल ने, miss Chandni, Kishan, Poonam, Rinki, very good very good, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने करेक्ट आंसर दिया है। दिस इज वर्ब, ये क्रिया है। क्योंकि कैसे पता चला? बिकॉज हम यहाँ पे कार्य देख सकते हैं कि डांस हो रहा है, मतलब कि कोई एक्शन हो रहा है, क्रिया का होना, एक्शन का होना, दैट इज वर्ब। और ये कैसा वर्ब है? ये प्लूरल है, ये याद रखो, ये प्लूरल है, क्योंकि वर्ब जब क्रिया पता चल गई और उसमें एस ई एस नहीं है तो वो क्या हो गया? वो प्लूरल में आ गया। आ जाओ, अभी ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया है ना। यहाँ पे ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जो तुम्हें पढ़ लेने हैं और तुम्हारे लिए एक्स्ट्रा पार्ट है, एक्स्ट्रा पार्ट है। रूल नंबर टू, यानी रूल नंबर वन हमने कंप्लीट कर लिया है, रूल नंबर वन कंप्लीट कर लिया है, बेसिक सारा कंप्लीट कर लिया। नाउ व्हाट सेज कि जब दो नाउन, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है कि जब दो नाउन जो है वो एंड से मिलकर के बनते हैं। चलो इसको जो मैं बाद में बताती हूँ, पढ़ने पढ़ेंगे हम बाद में, मैं यहाँ पे बताती हूँ एंड के दो रूल होते हैं। किसके? एंड के। हम पढ़ रहे हैं किसको? एंड के। अब ना एंड के दो रूल है, ऑलवेज रिमेंबर, हमेशा याद रखना एंड के दो रूल है। कौन कौन से दो रूल है मैम जी? तो यहां मैं बताऊंगी आपको एंड का पहला रूल। फर्स्ट रूल कहता है कि एंड के साथ में आप क्या यूज करोगे? सिंगुलर यूज करोगे। और दूसरा रूल कहता है कि आप एंड के साथ में ना प्लूरल का यूज करोगे। अब कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि कब सिंगुलर का यूज करना है, कब प्लूरल का यूज करना है? कोई बता सकता है कैसे पता चलेगा? ठीक है, Tanu, okay okay Naveen, your name is Tanu. अब जैसे तन्नू ने बोला, तन्नू की बेस्ट फ्रेंड का नाम मन्नू, ओके मान लिया हमने कि तन्नू है, तन्नू की बेस्ट फ्रेंड का नाम मन्नू है, ओके। अब मैंने कहा तन्नू और मन्नू पार्टी करेंगे, ठीक है, या पार्टी कर रहे हैं, तनु और मनु पार्टी कर रहे हैं। मैं पढ़ने का क्यों बोलूं, मैं कहूंगी पार्टी कर रहे हैं। तो तनु एंड मनु डैश करके बताओ क्या आएगा इसमें, क्या आएगा? मैं यहां एग्जाम्पल लिख रही हूं तुम्हारे लिए फटाफट से। तनु एंड मनु डैश पार्टी, है ना, पार्टी कर रहे हैं। एक तुम्हारे पास में ये सेंटेंस आया, एक तुम्हारे पास में आया राजमा एंड चावल डैश ठीक है, मैं हिंदी मीनिंग भी बता देती हूं इनका कि क्या हिंदी मीनिंग है इसका। एक कह रहा है कि तनु और मनु जो है वो पार्टी कर रहे हैं, एक कह रहा है राजमा और चावल मेरा फेवरेट डिश है। दोनों यहीं से तुम्हें पक्का पक्का हो जाएगा, कभी तुम्हें भूलने की मतलब बीमारी जो है वो होगी ही नहीं, होगी ही नहीं। फर्स्ट वन में आर बता रहे हैं, ओके, फर्स्ट में आर बताया, सेकंड में बताओ अब क्विकली, सेकंड में बताओ फटाफट से। सेकंड में आ, आ, क्या नाम है, आकांक्षा रॉय ने बता दिया है, very good Akanksha Roy, is बताया है, सबसे पहले आकांक्षा ने इज बताया। So now try to understand. देखो अगर तुम्हें अच्छा लग रहा है ना सेशन तो तुम्हें लाइक और शेयर करना चाहिए, बार बार मुझे बोलने की जरूरत नहीं पड़े, है ना। तो यहाँ पे Tanu and Manu are partying, कैसे पता चला कि देखो ये क्या है, तनु जो है वो हमारा एक सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट वन है हमारा, कर्ता एक है, ये मनु जो है ये दूसरा है, तो ये सब्जेक्ट दो है। अब सुनो इसका रूल, इसका रूल क्या कहता है कि जब दो सब्जेक्ट है, क्या है, दो सब्जेक्ट है हमारे पास में, कर्ता कौन है, दो, तनु भी है मनु भी है, दोनों अलग अलग है, हाँ जी है अलग अलग। जब ये दोनों अलग अलग हैं तो हम किसका यूज करेंगे, प्लूरल का, ये रहा प्लूरल वाला पार्ट। जब दोनों अलग अलग है तो तुम क्या करोगे, प्लूरल का वर्ब यूज करोगे। अब राजमा और चावल, चावला लिख दिया, आए हाय किसी ने बताया भी नहीं कि मैम आपका स्पेलिंग एरर हो गया है, क्योंकि बच्चे समझदार है, है ना, बच्चे समझदार है, उनको पता है यहाँ पे कि मैम ने भले चावला लिखा है लेकिन है तो चावल, उनको समझ में आ गया, बस खत्म हो गई। चलो वेरी गुड वेरी गुड। अब देखो क्या है यहाँ पे, राजमा एंड चावल है, ठीक है। अब हमें पता है कि राजमा अलग है और चावल अलग है, लेकिन यहां पे हम क्या कर रहे हैं, एक तरीके से बात कर रहे हैं कि राजमा चावल मेरा फेवरेट है, तो rajma and chawal is my favourite, क्या हो गया, इज माय फेवरेट। अब जो ये इज है वो क्या है, सिंगुलर की तरह यूज हुआ है। कंसेप्ट क्लियर हो गया है तो मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बता दो, कोई क्वेश्चन है तो क्वेरी कर लो अपनी फटाफट से। If you have any doubt you can ask me in the comment section. If you want to say anything और add any example you can do that as well. अगर आपको कोई एग्जाम्पल देना है, यहाँ पे एड ऑन करना है तो आप वो एग्जाम्पल एड ऑन कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। अरे बिना पढ़े समझ नहीं आता है जुगनू, पढ़ाने के लिए ना वो एक ऑरा क्रिएट करना पड़ता है, पढ़ाने के लिए उतना इजी करके बताना पड़ता है। अगर मैं यहाँ पे राजमा एंड चावल नहीं कहती और मैं तुम्हें एक बात कहती, वो है एग्जाम्पल हॉर्स एंड कैरिएज, तुम ये नहीं बता पाते, तुम ये नहीं बता पाते हॉर्स एंड कैरिएज इज, है ना, ये क्या आएगा यहाँ पे, इज आएगा, पहले ही आंसर बता दिए हैं, है ना, is outside, standing outside the gate, is standing outside the gate.
क्या मेरा मतलब क्या ही कहूं मैं, हाँ क्या कहूं मैं, बताओ तुम मुझे। Pasta and Maggi is my favourite dish नहीं होगा, pasta and Maggi are my favourite, क्योंकि पास्ता अलग है मैगी अलग है, कभी भी दोनों को मिला के खाए हो क्या? नहीं ना, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे देखो, तुम कह रहे हो ना कि ये तो बड़ा बड़ा इजी था, ये इजी बताया गया ताकि कंसेप्ट तुम्हारे दिमाग में आ गया कि जब दो चीज एक साथ होती है तो हमें सिंगुलर लगाना है। अब अगर मैं तुम्हें घोड़ा और गाड़ी वाला दे देती, हॉर्स एंड कैरिज, तो आधे बच्चों को समझ में भी नहीं आता कि ये कैरिज क्या है, ये हॉर्स क्या है। तो हॉर्स मतलब घोड़ा और कैरिज मतलब उसके जो पीछे लगा होता है घोड़ा गाड़ी है, एक चीज की बात कर रहे हैं, दैट्स वाई यहाँ पे इसका यूज हुआ है। ओके चलो चलो, very well done, that's good. तो यहाँ पे हमारा रूल आता है ये कि जब दो नाउन एंड से जुड़े हो तो प्लूरल नंबर हो जाता है और प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाता है, और दो नाउन एंड से जुड़े हो और दोनों का सेंस एक ही है तो वर्ब कैसा हो जाएगा तुम्हारे पास में, सिंगुलर हो जाएगा। Concept clear, everything is clear, ठीक है। हाँ, पूनम एंड दिवी, दिव्या होगा आर माय बेस्ट फ्रेंड्स, तो दोनों अलग है, पूनम अलग है, दिव्या अलग है, तो आपके लिए दोनों अलग अलग जब हैं तो उसके लिए आर आएगा। वेरी गुड। चलो अब एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे, Ram and Mohan go, goes मत कर देना, तुम्हारी आदत सी है। Ram and Mohan goes to school, तुम्हें ये नहीं देखना है कि यहाँ पे मोहन है तो हमें गोज करना है, नहीं, यहाँ एंड आया है तुम्हारे पास में, क्या क्वेश्चन में आया है, एंड का यूजेज हुआ है और एंड से जुड़े हैं यहाँ पे तुम्हारे पास में दो सब्जेक्ट, पहला सब्जेक्ट दूसरा सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट जुड़ गए तो हम यहाँ पे किसका यूज कर रहे हैं, प्लूरल वर्ब का यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे पटना, ठीक है। पहले वाले में गोज आया था, देखो यहाँ पे हमने किया, कहाँ चल दिया, ये रहा, ही गोज टू पटना, है ना, पटना जाना है, पटना गर्दा हिला देना है वैसा। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। Butter and bread, bread and butter बोलते हैं ना कि आप सुबह सुबह नाश्ते में क्या लेते हैं, मैं ब्रेड एंड बटर खाता हूँ, है ना, ब्रेड जैम खाते हैं। तो ब्रेड एंड बटर इज, यहाँ पे यूज क्या करना है, इज। तो यहाँ एंड आया तो इज का यूज किया, यहाँ एंड आया तो क्या किया है आपने, प्लूरल का यूज किया है। व्हाट्स द रीजन? रीजन यही है कि एक बार दोनों अलग अलग है और एक बार उनको एक यूनिट की तरह लिया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं रूल नंबर थ्री की तरफ। अब ये कुछ वर्ड्स हैं, इनको क्या कर लो, इनका राम नाम जप कर लो। इन वर्ड्स को बाय हार्ट राम नाम जप कर लेना है तुम्हें, यानी कि इन वर्ड्स को दिमाग में बिठा लो, जहां ये वर्ड्स दिखेंगे वहां तुम्हें क्या यूज करना है, सिंगुलर वर्ब का यूज करना। अब मैं समझाती हूं कैसे। ईच मतलब और एवरी मतलब क्या होता है। ईच मतलब क्या होता है, प्रत्येक के लिए यूज किया जाता है। एवरी मतलब हर एक के लिए यूज किया जाता है। तो प्रत्येक में हम क्या कर रहे हैं, एक एक को चूज करते हैं, है ना, हर एक को चूज करते हैं, तो ईच एवरी हो गया। ईदर का मतलब क्या होता है, ईदर का मतलब क्या होता है, दोनों में से कोई एक।
ईदर का मीनिंग क्या होता है? दो चॉइसेस है आपके पास में, दो चॉइसेस है और उसमें से आपको क्या करना है, एक का यूज करना है, ठीक है। नीदर का मतलब क्या होता है? दोनों ही नहीं, दोनों ही नहीं, ठीक है। मम्मी ने बोल दिया तुम्हें, मम्मी ने बोल दिया या तो तुम साड़ी पहन के बाहर जाओगी शादी में या फिर तुम सलवार सूट पहन के बाहर जाओगी। अब तुम्हें पहनना है घाघरा चोली, तो तुमने तो बोल दिया मेरे को दोनों ही नहीं पहनना है, मेरे को शादी में ही नहीं जाना है, ऐसा कर दिया, तो क्या हो गया, वो नीदर का यूज किया है, ठीक है। तो मैंने क्या एग्जाम्पल दिया, ईदर का भी एग्जाम्पल दिया, नीदर का भी। ईदर में क्या बोला, ईदर में मैंने बोला मम्मी ने क्या बोला, या तो, या तो तुम साड़ी पहनोगी या फिर क्या पहन के जाओगी, सलवार सूट पहन के जाओगी। अब तुमने तो वो बैकलेस वाला एकदम डीप गले वाला तुमको पहनना है, क्या पहनना है, घाघरा चोली डालना है, तो तुमने मना कर दिया, तुमने किसका यूज कर लिया, नीदर का यूज कर लिया। तो यहाँ पे ईच एवरी ईदर नीदर सब एक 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 वर्ड को समझा रही हूँ। नो नन, नो नो तो मतलब क्या होता है, कोई भी नहीं, नन भी कोई भी नहीं। जब कोई है ही नहीं तो वो किसमें यूज होगा, सिंगुलर में यूज होगा ना। जब कोई चीज है ही नहीं, मैम लड़के क्या पहने, लड़के ना वो पहन के जाएँगे, गंजी पहन के जाएँगे, ठीक है। उनकी मम्मी ने बोल दिया है कि तुम ना पापा की, हमारे यहाँ पे वो चलता है, पता नहीं उसको क्या कहते हैं, शेरवानी कहते, नहीं शेरवानी कहते क्या पता नहीं, वो बूढ़े लोग जो होते हैं ना, वो यहाँ पे उनके पॉकेट्स होती हैं और बड़ा थोड़ा सा ढीला ढीला सा होता है, वो वो शादी के टाइम पे गिफ्ट भी करा जाता है, उसका नाम नहीं आ रहा है मुझे। आ, हमारे दादा लोग ना भरी गर्मी में भी वही पहनते थे, सर्दी में भी वही पहनते थे, एकदम दो पॉकेट्स होती है यहाँ पे, बटन्स होते हैं एकदम हम, हम जोधपुरी काइंड ऑफ वैसा कुछ होता है, तो तुम लोग वो पहनोगे, तुम लोग वो पहनोगे, ठीक है, भरी गर्मी में वो पहन के जाना तुम। <laughs> चलो धोती कुर्ता तो अच्छा लगता है, धोती कुर्ता तो अच्छा लगता है, मैं याद करके ना तुमको नेक्स्ट में बताऊँगी, घर पे पूछूँगी मैं उसे क्या कहते हैं, तुम, तुम्हें पता नहीं है क्या उसे क्या कहते हैं, धोती कुर्ता नहीं कहते हैं उसे, पता नहीं उसे कुछ कहते हैं, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। चलो तो अभी देखो ये सब समझ में आ गया। एवरीबडी, एवरी से ही बना है एवरीबडी, है ना, everybody, everyone, everybody, someone, some, somebody, anyone, anybody, सबको समझाऊँगी पर समझ लेना, चाहे वो आ रहा है तुम्हारे पास में वन या चाहे तुम्हारे पास में आ रहा है बडी, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ ये बात समझ लो, चाहे वो एवरी वन आ रहा है, चाहे एवरीबडी आ रहा है, चाहे वो एनी वन आ रहा है, चाहे वो एनीबडी आ रहा है, चाहे वो समवन आ रहा है, चाहे वो समबडी आ रहा है, चाहे वो कुछ भी आ रहा है, वन है या बडी है, इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। ओके, इन दोनों में ही कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अब देखो क्या है, अब है एवरीबडी, एवरीबडी हर के लिए तो एवरी समझा दिया। समबडी, एक एग्जाम्पल देती हूँ, तुमने कहा कि बाहर कोई है, बाहर कोई खड़ा है, somebody is outside, somebody, somebody मतलब कोई है, कोई तो एक होगा ना, कोई किसके लिए यूज करते हैं, एक के लिए, तो वही होगा समबडी। तो तुम बाहर जाके देखा, तुमने कह दिया अरे कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है, नोबडी इज आउटसाइड, कोई भी नहीं है, तो नोबडी हो गया तुम्हारे पास में। फिर आ गया एनीबडी, मैंने कहा अरे कोई है क्या, कोई है क्या, एनीबडी देयर, एनीबडी देयर मतलब मैंने चिल्ला करके पूछा एनीबडी देयर, कोई दरवाजा खटखटा के तो चला गया, अब दिखाई नहीं दे रहा है, तो एनीबडी हो गया। ठीक है, समझ में आया? बस इन्हीं का अब मैंने यहाँ पे एवरीवन, एवरीबडी, नन ऐसा वाला कर दिया है और उसी के साथ साथ में थिंग लगा दिया है। ठीक है, ये थिंग किसके साथ में लगता है, वस्तु के साथ में लगता है बस। और जो वन और बडी है वो किसके साथ में लगता है, वो पर्सन के साथ में लगता है। अब इन सबके साथ में रूल क्या है, इतनी बातें तो कर ली हमने, इन सबके साथ रूल क्या है, rule which is most important and that says कि इनके साथ में क्या लगेगा, सिंगुलर वर्ब ही लगेगा, क्योंकि ये सब में कहीं ना कहीं एक की या फिर कोई की बात की जा रही है, है ना, एक की या कोई की। हाँ, अब देखो तुम वो क्या याद कर सकते हो, मैंने कहा एनीबडी देयर, तो तुम क्या कह सकते हो, कोई है क्या। तो जब तुम कहते हो कोई है क्या, उसको इंग्लिश में बोलने की कोशिश करो, anybody there, anybody there, anyone there, ऐसे बोलने की कोशिश करोगे अपने आप हो जाएगा। ठीक है, चलो अब एग्जाम्पल पे आ जाओ। Example, each student had come. Okay, अब यहाँ पे हैड तो है वो पास्ट टेंस का हो गया, इसको आप हैज भी करोगे तो चलेगा। ईच और इस ईच के बाद में स्टूडेंट ही आएगा, ईच स्टूडेंट्स मत करना, ये याद रखना है। ईच हर एक से रूल निकल रहा है तुम्हारा, हर एक पॉइंट से रूल निकल रहा है। ईच क्या है तुम्हारा, ईच तुम्हारा किसमें आ गया, सब्जेक्ट पे आ गया, है ना। सब्जेक्ट यहाँ पे क्या हो गया, ये यहाँ पे क्या हो गया तुम्हारा प्लूरल, सॉरी सिंगुलर सब्जेक्ट है, ये क्या है, सिंगुलर है, एक वचन है, तो एक वचन के साथ में तुमने वर्ब भी कैसी लगा दी, एक वचन वाली लगा दी है। ठीक है, नेक्स्ट पे आओ, मैनी अ स्टूडेंट, यहाँ मैनी का रूल बताऊँगी मैं तुम्हें। मैनी अ स्टूडेंट, देख लो मैनी अ है, अ कब यूज करते हो जल्दी से बताओ, इस अ आर्टिकल का यूज कब होता है, फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताएगा मेरा बच्चा, फटाफट से everyone. Very simple English. Do you think so English is simple, और do you think that English is here made simple for you? English simple है या यहाँ पे इंग्लिश सिंपल करके बताई जा रही है, ये बता देना। मैम। हाँ यहाँ कोई है, कोई आ, को इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? अच्छा, तो आपने जैसे कहा एनीवन देयर, यस, हाँ कोई है, यस बोल दो, दैट्स इट, दैट्स इट बोल दो। अच्छा एक और वर्ड सुनाओ, समझाऊं। देखो एक वर्ड याद कर लो, ऑक्यूपाइड।
है ना। अब ये ऑक्यूपाइड का यूज कहाँ लोगे, मैं बता देती हूँ। ऑक्यूपाइड का यूज कहाँ लोगे। आ, जैसे कि ना हम इजी सिंपल सी बात बताते हैं कि हम ना चेंजिंग रूम में जाते हैं तो पूछते ही पूछते हैं अंदर कोई है क्या, है ना, कोई है क्या। अब हम बोलते हैं हाँ है, हम बोल देते हैं कि हाँ मैं चेंज कर रही हूँ, टाइम लगेगा, ऐसा। इससे बेटर ऑक्यूपाइड बोल दो, इट्स ऑक्यूपाइड। क्या बोल दो, इट्स ऑक्यूपाइड। अब आप चेंजिंग रूम में हो, चाहे आप वॉशरूम में हो, वॉशरूम में भी कई बार क्या होता है, बहुत बड़ी लाइन लगी हुई होती है, बार बार कोई ना कोई आकर के खटखटाता रहता है, कोई है क्या अंदर या कुछ ऐसा, तो आप बोल दो इट्स ऑक्यूपाइड। ऑक्यूपाइड होना मतलब कि पहले से कोई है वहां पे, ठीक है, हाँ चलो चलो वेरी गुड। तो ए कब लगता है, कॉन्सोनेंट के साथ तो लगता है, लेकिन किसी ने मेरे कॉन्सोनेंट, लेकिन मेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया। कॉन्सोनेंट के साथ तो लगता है, लेकिन ये लगता किसके साथ होता है, ये सिंगुलर के साथ यार। Guys what are you doing, what are you doing man, why are you bothering me. आपने किसी ने भी एक इंसान के लिए, शिव ने बता दिया, वेरी गुड, प्रिंस ने भी बताया, यस हाँ वेरी गुड, एक के लिए लगता है। स्कूल वॉशरूम में यू कैन यूज इट, देखो क्या बात है, वेरी गुड। तो आपने यहाँ पे किसके लिए यूज किया, सिंगुलर। यहां आओ तो मैनी अ स्टूडेंट है, मैनी मतलब तो होता है ज्यादा, मैनी का मतलब होता है ज्यादा, लेकिन देखो अ स्टूडेंट मतलब बहुत सारे स्टूडेंट है क्या, नहीं है, मैनी अ स्टूडेंट है, has not done his homework. यहां से भी तुम्हारा क्वेश्चन आएगा, हिज क्यों आया यहां पे, देयर क्यों नहीं आया है, देयर मतलब कि क्यों, हम क्या कह रहे हैं, हम यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हैं। बहुत ध्यान से सुनेगा यहाँ पे सारे के सारे जो भी गाइस यहाँ पे प्रेजेंट है, ऑल ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन जरूरी से आएगा एग्जाम में। Many a student has not done his homework. तीन चीजें याद रखनी है तुम्हें यहाँ पे, मैं वापस से अलग से भी गोला कर देती हूँ, इसको अलग गोले का बता देते हैं। अलग गोले का कैसे, मैनी देख के कंफ्यूज नहीं होना है कि मैनी मतलब ज्यादा होता है। मैनी के बाद में अ आ रहा है तो यहाँ पे तुम्हें जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर करना है। क्या करोगे, सब्जेक्ट सिंगुलर करोगे, subject singular, verb singular, verb singular, verb नहीं है यहाँ पे प्रोनाउन का यूज हुआ, ठीक है। सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर होगा और यहाँ प्रोनाउन भी सिंगुलर होगा। यहाँ पे तुम गड़बड़ कर देते हो क्योंकि तुम क्या सोचते हो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपना होमवर्क नहीं किया है, ऐसा है ना, तो उन्होंने अपना होमवर्क नहीं किया। नहीं नहीं, यहाँ पे क्या आएगा, हिज ही आएगा, always remember that. Okay, more than one man was present there. अब देखो मोर देन मतलब भी क्या होता है, ज्यादा, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा, लेकिन हमें यूज किसका करना है, वॉज का यूज करना है कि एक से ज्यादा लोग वहां पर प्रेजेंट थे। मोर देन वन मैन, यहां क्या है, वन मैन के देखा आपने, वन मैन वर प्रेजेंट नहीं, was present, more than one man was present. Okay, rules learn हो गए, जल्दी से बताओ, इज दैट क्लियर?
Your name is Mansi, okay very good. चलो रूल नंबर फोर्थ पे आ जाते हैं अब। अब वो याद है ना, मैं नेक्स्ट क्लास में पूछूँगी तुमसे, नेक्स्ट क्लास में I am going to ask you quick rules की हम लोग रूल का एक बार रिकैप करेंगे एंड आई आस्क यू, मैं पूछूँगी तुमसे कि कौन कौन से वर्ड्स हैं जब सिंगुलर लगता है। नाउ अगेन अगेन आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स हैं, है ना, और वो दो वर्ड्स जो है वो जो सब्जेक्ट, सॉरी दो सब्जेक्ट्स हैं, यानी कि आप वो देखते हो कभी-कभी कि आ, आप लोगों ने देखा होगा, स्कूल की बात कर लेते हैं हम, ठीक है, स्कूल में बोला, स्कूल में बोल दिया कि चेयरमैन अपनी फैमिली के साथ में आ गए हैं, है ना, हम बोलते हैं ना chairman along with his family has arrived होता है, हैव अराइव्ड नहीं होगा, मतलब हम वहाँ पे प्लूरल का यूज नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि जहाँ शब्द आते हैं, कौन से शब्द आते हैं आपके, वो जो फ्रेजेस है, ये क्या है बेटा जी, दीज आर ऑल फ्रेजेस। तो देखो ये कौन से फ्रेजेस है, फ्रेजेस का मतलब नहीं पता हो तो वाक्यांश कहते हैं। फ्रेजेस का क्या मतलब होता है, वाक्यांश। कौन से हैं, as well as, with, along with, together with, and not, in addition to, but, besides, except, rather than, accompanied by, like, unlike, no less than, nothing but, इनसे जोड़ा जाएगा। तो जो वर्ब से पहले सब्जेक्ट है उसके अनुसार प्रयोग होना चाहिए, इसके पहले जो है उसके अकॉर्डिंगली ये यहाँ पे हो जाएगा। थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है तो मैं लेट मी चेंज हियर से जोड़ा जाए तो वर्ब पहले सब्जेक्ट के अनुसार सही है, बिल्कुल सही है, सही है। पहला सब्जेक्ट, पहला सब्जेक्ट मतलब क्या होता है, फर्स्ट सब्जेक्ट, फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको यूज करना है, ठीक है। और इसको आप सिंपली ऐसे भी याद कर सकते हो कि सिंगुलर सब्जेक्ट आएगा आपके, क्या आएगा, सिंगुलर सब्जेक्ट आएगा, ये याद कर लेना। वर्ड्स याद मैं समझा देती हूँ। देखो माय डियर मैम, मेरा नाम भी बोल दो, आपका नाम बोलते हैं, आपका नाम बोलेंगे जब आप करेक्ट आंसर्स देंगे। देखो as well as, with, along with मतलब क्या होता है इनका, साथ में, ठीक है। टुगेदर विद भी मतलब उसके साथ में, एंड नॉट का मतलब और नहीं, और नहीं, इन एडिशन टू इसके अतिरिक्त, इन एडिशन टू का मतलब क्या होता है, इन एडिशन टू का मतलब इसके अतिरिक्त, बट, बट मतलब क्या, लेकिन, बिसाइड्स, बिसाइड्स मतलब भी क्या होता है, इसके अतिरिक्त, ठीक है। बिसाइड्स और बिसाइड में अलग अलग होता है, इन दोनों को मैं यहाँ पे डिफाइन कर रही हूँ। एक होता है बिसाइड और एक होता है बिसाइड्स। देखो तुम्हारे को बोनस ही बोनस मिल रहे हैं इस क्लास में, इस क्लास में तुम्हें बोनस ही बोनस मिल रहे हैं, लेकिन तुम्हें मुझसे प्यार नहीं है, और जब तुम्हें मुझसे प्यार ही नहीं है तो फिर अब हम क्या ही करें, टूटा दिल लेके चले जाएँ क्या तुम्हारे पास में से? मैम अराइव्ड और रीच्ड में कोई डिफरेंस होता है क्या? बहुत डिफरेंस होता है, लेकिन सिनोनिम्स की तरह भी यूज किया जाता है। तो कुछ ऐसे सिनोनिम्स होते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको मतलब आपके लेवल पे, मतलब ट्वेल्थ लेवल पे मैं कहूँ अगर, तो ट्वेल्थ लेवल पे ना आपको उन दोनों का सिनोनिम है एक दूसरे के सिमिलर मीनिंग देता है, कहीं ना कहीं टच करते हुए मीनिंग देता है, ठीक है। हाँ, नहीं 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 नहीं, ये क्या, एक बच्चा वो दूसरे आंसर दे रहा है, ठीक है, लेकिन अराइव्ड और रीच्ड में फर्क है। ओके, अराइव तो क्या है कि आ, हम कह सकते हैं एयरप्लेन अराइव करती है, एयरप्लेन रीच नहीं करती है, आप रीच कर सकते हो, पर्सन कैन रीच देयर, है ना, एक इंसान पहुँच सकता है कहीं पे, लेकिन एयरप्लेन के लिए आप रीच नहीं बोलते हो, एयरप्लेन के लिए आप अराइव्ड ही यूज करोगे। तो ये थोड़ा थोड़ा सा है, थोड़ा थोड़ा सा है डिफरेंस। ओके, अब देखो यहाँ पे एक बच्चा बोल रहा है कि बिसाइड जो है वो सिंगुलर है, बिसाइड्स है जो प्लूरल है। नहीं, बहुत बहुत अच्छा कंसेप्ट आ रहा है तुम्हारे लिए ना, बोनस टिप है of the class, this is the bonus tip of the class. तो इसे मैं बना देती हूँ हमारा star, star of the class वाला पार्ट। ओके, तुम्हें भी बनाऊँगी मैं एक ना एक दिन स्टार, जब तुम मेरा साथ दोगे, तब तुम साथ दोगे ना, तब मैं तुम्हें बनाऊँगी star, star part of the class. Five star दे दो इस पार्ट को। चलो, so what is here, it's said here, क्या कहा जा रहा है यहाँ पे देखो कि बिसाइड, बिसाइड मतलब होता है नजदीक या जिसे कहते हैं पास में, और ये क्या होता है, ये प्रेपोजिशन होता है। ये क्या होता है, प्रेपोजिशन होता है, जिसे हम क्या भी कहते हैं, इसे हम कहते हैं by the side of, by the side of, ठीक है। मतलब आपकी मम्मा ने कहा मेरे पास आकर के बैठ जाओ, so come and sit beside me, come and sit beside me, मतलब मेरे पास आकर के बैठ जाओ। तो यहाँ पे आपका ये हुआ। लेकिन जब बिसाइड्स की बात करते हैं तो हम इसमें बोलते हैं in addition to, in addition to. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है के अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त। एग्जाम्पल दोनों के लिख दूँगी मैं, लेकिन तुम्हें इससे ज्यादा कहीं नहीं मिल सकता है। Okay, so beside here means, जैसे मैंने एग्जाम्पल दे दिया यहाँ पे, एग्जाम्पल दिया come and sit beside me, और यहाँ पे मैंने आंसर दे दिया example, beside being an actor Akshay is good producer. यानी हम यहाँ अक्षय कुमार की बात करते हैं कि अक्षय कुमार जो है वो एक्टर होने के साथ साथ में क्या है, एक्टर होने के साथ साथ में प्रोड्यूसर भी है। तो besides being an actor Akshay is a good producer, यानी कि के अतिरिक्त, कि एक्टर तो है ही। जैसे आपके लिए, आप में कोई दो टैलेंट है तो जल्दी से मुझे बता दो फटाफट से, Very good, Kajal ने यहाँ पे करेक्ट आंसर दिया है। Very good Kajal, you are the star of this class. Very good, Sai ने भी यहाँ पे आंसर दिया है, बहुत ही अच्छा। आपके कोई भी दो टैलेंट मुझे बताओ फटाफट से, एंड यूजिंग दिस बिसाइड्स। हाय ओ रब्बा, मैंने ना खराब कर देनी है चीजें, हाँ फिर लोगों ने मैंने ना जेल में पौ देना है। चलो अपने बारे में ये बिसाइड्स का यूज करते हुए कोई भी दो टैलेंटेड चीजों का यूज करो और फिर हम एंड करते हैं इस क्लास को। ऐसे ही what you are saying that हम एक साथ पढ़ना और लिखना कर सकते हैं। Naveen, no, I have asked for your talent part. Seeing phone and eating, हो, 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 कितने ही बदमाश हो तुम। Dancing and drawing, okay very good. So आप beside being a good dancer you are a good drawing करने वाले को क्या बोलते हैं बताओ फटाफट से। ट्रैवलिंग एंड स्टडिंग, वाओ, सोने का टैलेंट और मोबाइल चलाने का। ये देखो, ये टैलेंट के नाम पे ना तुम सब ना, ये, ये टैलेंट नहीं होता है, ये टैलेंट नहीं होता है, ये समय की बर्बादी कहते हैं। गेम खेलना और घूमना, भाई तुम सब तो मतलब बहुत ही प्रो निकल रहे हो इसमें, सबके सब ऐसे ही आंसर्स दे रहे हैं। Besides I am a girl but I am ah no Sanjeev, you are first of all not a girl and secondly this is this sentence is not right. Okay, game खेलना, घूमना, art and dance, okay, artist, read and write, okay, I can dance in addition to singing, very good Isha, somewhere you are close to the answer what I want to, है ना। तो आप ईशा बहुत अच्छे से ट्राई किया है आपने, आप वहां पे बिसाइड यूज करो कि beside being a good dancer I am an actor, या जो भी आपने लिखा है आ, आप उसे यूज कर सकते हैं। ओके चलिए, so I hope that this session was full on a great session for you all and I hope कि आज जितने इस क्लास में स्टार्टिंग में रहे उतने ही देखो एंड तक है, and that's a good thing, I appreciate that. और मुझे ये लगता है कि जितना मैंने पढ़ाया है, जिस शिद्दत से मैं पढ़ाती हूँ, एकदम नेचुरलिटी के साथ में, कि जो चीज़ें मुझे बतानी है, समझानी है, वो कैसे भी मैं तुम्हें समझा दूँ, यही तुम एंड तक रखो, अपनी नोटबुक को बना करके रखना। After this session don't say कि मैम अभी के अभी शेयर कर देना, because I have continuation classes, तो मैं आगे जस्ट एक क्लास लूंगी, उसके बाद में आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ के लिए you have to, uh, join our Telegram channel, तो Telegram चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा कहाँ पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां जाकर के Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। ये सेश-, ये सेशन की जो भी सारी चीजें हैं वो आपको मिलने वाली है वहां पे। If you have any questions you can ask me, otherwise we can just say ta-ta, bye bye. NDA का एडमिट कार्ड कब आएगा? फोन करके पूछेगा, अभी हम फोन करके पूछेगा उनसे और वो बताएगा और फिर हम बता देगा। Official Prashant Kumar is saying ma'am आप मुझे भूल गए तो हो, आज क्या मेरा नाम भी नहीं लिया। चलो बाय बाय एवरीवन।